जय हिंद, मैं था का थेमा का MOHSEEN RASHEED TONK। आजकल एक वीडियो वायरल हो रहा है, एक औरत है, बैठी हुई हैं, शक्ल से तो पढ़ी लिखी लग रही हैं, लेकिन बातों से एहसास नहीं हो रहा कि ये औरत जरा सी भी पढ़ी लिखी हैं, जाहिलाना बातें हैं।
ये क्या तुम मुस्लिम लोग बोलते रहते हो, हमारे मोहम्मद के शहर से ऑक्सीजन आ रहा है, मोहम्मद के शहर से ऑक्सीजन आ रहा है। अबे पंचर छापो, तुम सुनो हकीकत।
ये अपने आप को लिखती हैं KAJAL HINDUSTANI। असल में अपना सरनेम ये कपड़ों की तरह बदल रही हैं। पहले इनका सरनेम था काजल त्रिवेदी, राजस्थान के एक सिरोही के एक गांव की हैं, आ, हुआ करती थी ये, वहां पर पैदा हुई, वहां पर पली बढ़ी, तो यहां पर इनके दिल में ये नफरत और ये जहर नहीं था। फिर इनका नाम चेंज हो गया काजल शिंगाला, उस नाम से चलने लगी। फिर इनके दिल में अचानक देशभक्ति जागी जब इन्होंने देखा कि नफरत फैलाने वालों को, अ, जो है वो बहुत रिवार्ड किया जा रहा है इंडिया में, तो इनके दिल में देशभक्ति जाग गई और इन्होंने अपने बाप का नाम भी, सरनेम भी हटा दिया, अपने मियाँ का सरनेम भी हटा दिया और इन्होंने अपना नाम रख दिया KAJAL HINDUSTANI। तो गुजरात के जामनगर में शायद पाई जाती हैं। ये तो हो गया इनका कच्चा चिट्ठा। अब मैं इनसे बात करना चाहता हूं। पहली बात आपने कही
ये क्या तुम मुस्लिम लोग बोलते रहते हो, हमारे मोहम्मद के शहर से ऑक्सीजन आ रहा है, मोहम्मद के शहर से ऑक्सीजन आ रहा है।
तो इसमें, आ, मैडम कोई गलत बात तो है नहीं। लॉजिकली अगर देखें तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शहर से ही ऑक्सीजन आ रही है, उन्हीं की किंगडम से ऑक्सीजन आ रही है, तो देखिए इसमें बुरा मानने की बात नहीं है भाई, जो चीज है, जो लॉजिकल बात है उसे एक्सेप्ट कीजिए। सेकंड बात आपने कही,
अबे पंचर छापो, तुम सुनो हकीकत। तुम जो उछलते हो ना इतना, पहले तो मैं तुमको इसका टेक्निकल जवाब दे दूं कि हमने भी वैक्सीन भिजवाई है, हमने भी दवाइयां भिजवाई है और इंटरनेशनल करार होते हैं। ओके,
तो इस बात से भी हमें कोई परेशानी नहीं है। हम यही तो कहना चाहते हैं कि ये मुसलमानों से छुपी दोस्ती रखते हैं। आप लोग समझिए, आप बेकार में अपने डीजल फूक रही हो ऐसे वीडियोस बना के। ये गवर्नमेंट तो मुसलमानों से करार करती है, लानत है ऐसी गवर्नमेंट पे, लानत है ऐसे हिंदू राष्ट्र पे जो मुसलमानों पर करार करे, यही तो हम कहते हैं। उसके बाद आपने हमारे में फूट डालने की कोशिश की,
मैं बता दूं, खैर तुम्हारी तो औकात ही नहीं है कि तुम विदेश जाके देख पाओ इस अरब कंट्री में, यूएई।
तो मैडम आप अपना थोड़े से फैक्ट्स स्ट्रांग कीजिए, थोड़ी सी फैक्ट चेकिंग पे काम कीजिए, नहीं तो आप मुझे कॉल कर सकती हैं, मेरा नंबर इस वीडियो में है, आप मुझे कॉल कर सकती हैं, मैं आपको फैक्ट चेकिंग सिखा दूंगा। इंडिया से लाखों मुसलमान हर साल, लाखों पंक्चर वाले हर साल यूएई जाते हैं। तो ये बात छोड़िए कि हमारी औकात नहीं है, हम पंक्चर वाले होंगे फिर भी हमारे में खर्च करने की ताकत है। आपकी तरह माल को सेध के नहीं रखते हम, हमारे पास जो होता है हम हमारे ऊपर खर्च करने की हिम्मत रखते हैं, अच्छा खाते हैं, बेहतरीन घूमते हैं और अपने सारी दिल की ख्वाहिशात पूरी करते हैं। आपकी तरह सेध सेध के नहीं रखते कंजूस मक्खी चूसों की तरह। आई समझ में? इसके बाद अगली बात आपने कही जो हमारे में फूट डालने की कोशिश करी।
दूसरी चीज मैं तुम्हें एक बात बताऊं, तुम लोग जिस अ, अरब के, अरब देश पर उछल रहे हो ना, उस अरब देश में तुम्हारी औकात थर्ड क्लास सिटीजन की है। ये पाकिस्तान के मुसलमान और हिंद-, हिंदुस्तान के मुसलमान, इन दोनों को, इन दोनों देश के मुसलमानों को वहाँ पे थर्ड क्लास सिटीजन की तरह ट्रीट किया जाता है और वहाँ पे ये ड्राइविंग का काम करते हैं या टॉयलेट बाथरूम साफ़ करने का काम करते हैं या अरबियों के जो घोड़े होते हैं ना, उनकी टॉयलेट साफ़ करने का ये काम करते हैं। ये ये मैं तुम्हें बहुत सच बता रही हूँ, वो तुम्हें असली मुसलमान मानते भी नहीं है। शुक्र करो जो इज़्ज़त तुम्हें भारत में मिल रही है ना, उसकी zero point zero zero one percent भी तुम्हें इज़्ज़त वहाँ पे अरब कंट्री में नहीं मिलती है। क्यों नंगा हो रहे हो? क्यों मेरा मुँह खुलवा रहे हो? औकात में रहा करो थोड़ी यार, तुम लोग औकात से बाहर जाया मत करो। हमारे क्या बोलते हैं, मोहम्मद के शहर से ऑक्सीजन, अबे पंचर छापो। तुम कल भी टायर में ही हवा भर रहे थे, तुम आज भी वही काम कर रहे हो। और भविष्य में भी तुम टायरों में हवा भरने का ही काम करोगे। इंसान के फेफड़ों में हवा भरने का काम तुम्हारा नहीं है तो वो तुम मत ही करो, तुम्हारे बस का ही नहीं है।
मैडम, आप फिर बेवकूफ़ी वाली बातें कर रही हो। मैंने कहा ना, आप शक्ल सूरत से तो अच्छी पढ़ी लिखी लग रही हो, लेकिन बातें आपकी झट जाहिलों वाली हैं। बिल्कुल ऐसी कि आपका बस्ता छठी से स्कूल में पड़ा हुआ हो। अरे वो सिटीजन नहीं समझते, ना थर्ड क्लास ना सेकंड क्लास। हम वहाँ जाते हैं कमाने तो वो हमें सिटीजन समझते ही नहीं, हमारा एम्प्लॉयमेंट वीजा होता है। अब बात करते हैं कि वो हमें मुसलमान समझते हैं या नहीं, यह लॉजिकल बात कही आपने। तो एक छोटा सा ये वीडियो क्लिप देखिए। इस क्लिप में एक पंक्चर वाला, एक गटर साफ़ करने वाला, एक चपरासी, एक घोड़े की लीद साफ़ करने वाला, एक करोड़पति सऊदी शेख के बराबर कंधे से कंधा मिला के खड़ा है। हम मुसलमान एक दूसरे को उसके काम के आधार पे, उसकी जात के आधार पे बांटते नहीं हैं। जब हम मुसलमान होते हैं तो हम सिर्फ़ मुसलमान होते हैं। हमारे में कोई ऊँचा और कोई नीचा नहीं होता, हमारे में कोई स्वर्ण या कोई दलित नहीं होता। तो आपके वीडियो इस काम के तो हैं कि एक जाहिलाना बात सुनना चाहो तो सुन लो, अपने आप को बेकार में भारत माता की जय कहने वाला जज्बा लाना हो तो आपका वीडियो सुन लो, या मुसलमानों को इलॉजिकली जलील समझना हो तो इस वीडियो को सुन लो, लेकिन लॉजिकली आपकी वीडियो कहीं स्टैंड नहीं कर रहे। तो थोड़ा सा काम कीजिए, तो इस फैक्ट चेकिंग पे काम कीजिए और ताकि आप अच्छे वीडियोस बना पाए। आखिरी बात कह के ये अपना वीडियो खत्म करूँगा, क्योंकि आपका तो डेढ़ मिनट का था, मेरा लंबा हो गया। आखिरी बात कह के अपना वीडियो खत्म करूँगा कि आपने कहा,
अरबियों के जो घोड़े होते हैं ना, उनकी टॉयलेट साफ़ करने का ये काम करते हैं।
लेकिन मुझे हैरानी इस बात पे हुई कि आपको बड़ी नॉलेज है अरबियों और उनके घोड़ों के बारे में। बहुत गहरा रिश्ता महसूस हो रहा है मुझे। आपका पासपोर्ट देखना पड़ेगा, कहीं दुबई वुबई के ज़्यादा चक्कर तो नहीं लगता आपके? दाल में कुछ ना कुछ काला है काजल जी। तो आ, मेरा जवाब यहाँ मुकम्मल हुआ। और कुछ बात अगर आप मुझसे पूछना चाहें तो मुझे कांटेक्ट कर सकती हैं। MOHSEEN RASHEED TONK के नाम से सर्च करेंगी, आपको मैं बहुत इजीली मिल जाऊँगा। और हाँ हाँ एक बात और, आखिरी बात, आप अपने आप को शेर नहीं कहती हैं, लेकिन आपने जो आइकन लगा रखा है ना अपने नाम के साथ, काजल हिंदुस्तानी के साथ जो आइकन लगा रखा है वो शेर का है, वो मेल है। तो आपको थोड़ा सा फर्क करना चाहिए, शेरनी के जो है ना वो बाल नहीं होते जो मेल के होते हैं, तो वो आइकन को चेंज कर लीजिएगा ताकि शेरनी ही दिखे। इसमें कंफ्यूजन हो रहा है कि आप शेर हैं या शेरनी हैं, तो ये मेरी सलाह है। उम्मीद है आपको सही चीज एक पंक्चर वाले से लेने में कोई परहेज नहीं होगा। बहुत बहुत शुक्रिया। मैं था का थे माँ का MOHSEEN RASHEED TONK।
अबे पंचर छापो, तुम कल भी टायर में ही हवा भर रहे थे, तुम आज भी वही काम कर रहे हो और भविष्य में भी तुम टायरों में हवा भरने का ही काम करोगे। इंसान के फेफड़ों में हवा भरने का काम तुम्हारा नहीं है, तो वो तुम मत ही करो, तुम्हारे बस का ही नहीं है।